जो अभी गन्ना की गई है उस गन्ना पर तो हमको भी स्वास नहीं है गन्ना ठीक्टे हुआ ही नहीं है लोग घर पर पहुँचे ही नहीं है टेवुल बरक किया गया है अगर चूनों नहीं यार कुछ जानते हो बजो लेकिन जब आरक्षन की बात आई अम्बेशकर शाम ने पूर किया था तो सहाँ था कि दस्वरस में इसी समिख्ञा होनी चाहिए लेकिन जो ब्यापक्ता होनी चाहिए वो ब्यापक्ता यहां पर नहीं है यहां सिर्फ नावंकन में बात आती है और वो सेवाओं में था तो उस पर कुछ विशेस बाते हैं हम कहना चाहते थे लेकिन खैर आप का आदेश नहीं हुआ नहीं बोले इस पर आदेश हुआ हम बोलते हैं इसमें कई एक पहलू है महोदे उसको देखना चाहिए हम आरक्षन दे दे अभी सुधार कर दे चुकी जनसंख्या की बात आई है जो अभी गन्ना की गई है उस गन इसे लिए उसके अधार पर अगर कुछ और करते हैं तो इस्थिती वही होगी कि जिसको हक मिलना चाहिए उसको हक नहीं मिलता है एक बात और दूसरी बात मैं यह कहना चाहता हूँ हुजूर्ट कि आरक्षन आप दे दीजिए लेकिन जब आरक्षन की बात आई थी अम्बे अधार सरकार ने आरक्षन चाहे सेवाओं में हो या नामांकर में हो कभी समिक्षा करने का कस्ट की है सरकार किहां कितना हमने अभी तक दिया है कितना आरक्षन है या नहीं है यह सरकार सोची है हमको मालूम है हुजूर्ट हमको मालूम है कि जहां तक गर्ष्टेट इंपला के आरक्षन की बात जहां आती है और उनाई स्वा एक्षतर से रोष्टर नियम लागू है और अब तक 16% ही सही होना चाहिए था लेकिन उनका आरक्षन अभी मात्र 3% है तो 16% कैसे पुरा किया जाएगा सरकार को यह सोचना चाहिए उसी परकार से यह जो विभिन सैक्षिनिक संस्थाओं में आरक्षन की बात की जाती है आरक्षन अब बढ़ा दिये साई ध्यांदिक रूप में हां कौन नहीं चाहेगा क्यों बढ़े लेकिन धातल पर क्या है इसके बारे में भी कोई मेकनिजम डवलप्ट करना चाहिए जो सरकार आज तक मेकनिजम डवलप्ट नही क्या है तो इससे कोई फाइदा नहीं होने वाला है इसलिए में मैं करना चाहता हूं कि रहे हैं हमको बात नहीं समझ नहीं है इनको कुछ ऐड़ीया है इंटो मेरी कोई गलती है कि इस आदमी को हमने बना दिया था मुख्यमंत्री नहीं चीक है यह कोई सेंस नहीं है इसको आई सहीं बोलते रहता है कोई मतलब नहीं है हम का रहे थे कि आफी लोगों के साथ रहिए आपक के चलाया था साथ पार्टी में अभी हम जान करके भगा दिये उधर क क्या पुदर रहे हैं इसे लिए हम कहेंगे बात हो गई है असल समर्थन कर रहे हैं और और कोई सेंस है यह जो प्रचारित करता है सुनन बैचो नहीं यार बैचो न आरे आप लोगों को जब छोड़ दिये थे बढ़िए भूलिये मत अरे भूलिये मत अरे तेरह में जब आप लोगों को छोड़ दिये थे अब अकेले थे तो हम चूनो नहीं यार कुछ जानते हो बजो हम इसको बना दिये आई इसके बाद जितना मेरी पार्टी का लोग था सब हमको दो ही महीना में कहने लगा कि गड़बड है इसको हटाईए और अंत में हम और चौन को बाद किया फिर हम बन गयते लगा एकिता ही और कहता है कि ये भी मुखे मंतरी थे अरुक्त मतरी था कि तो मेरी मुर्खता से मुख्यमंत्री बना आपकी आप उपर वाला भी जान लो आप बिना मत्तव का रोज इसको पब्लिस करते हो कोई सेंस है इसमें मुख्यमंत्री परभारी मंत्री करते हैं